हेलो एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? चलिए आज हम लोग स्टार्ट करेंगे Preposition. एक्चुअली हमने वोटिंग करवाया था आप लोगों से, तो आप लोगों का ज़्यादातर लोगों का डिमांड आया कि सर पहले Preposition टॉपिक और स्टार्ट किया जाए और उसी से हम लोग फिर आगे धीरे धीरे एडवर्ब वगैरह पे भी कुछ कुछ लोगों का वोट आया था। अभी तीन घंटे में लगभग छियासी परसेंट लोगों ने वोट किया था, जिसमें Preposition टॉप पॉइंट पे था, टॉप पोजीशन पे, और जो दूसरा था आपका टॉपिक वो था एडवर्ब। कंजंक्शन और आर्टिकल वाले पर एक परसेंट भी लोगों ने वोट नहीं दिया, है ना। चलिए कोई बात नहीं, कुछ लोगों का इसके पीछे कारण ये था कहने का कि सर Preposition पढ़ लेने के बाद हमें क्लोज टेस्ट, सेंटेंस फिलर, है ना, कॉमन एरर, ऐसे तमाम तरह की जो चीज़ें होती है वहाँ हेल्प करेगा, यानी वहाँ से हम चीज़ों को आसानी से सीख सकते हैं Preposition के माध्यम से। एडवर्ब पढ़ने के पीछे कारण ये था कुछ लोगों का जो जिन्होंने कमेंट करके मुझे बताया कि सर एडवर्ब में थोड़ा सा समस्या ये होता है कि वहाँ पे जो टर्म्स होते हैं, जो वर्ड्स होते हैं, उसमें ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। जैसे वेरी मच, है ना, वेरी और मच में डिफरेंस, टू का मल्टीपल यूज, जैसे फिर और भी ऐसे तमाम तरह डिफरेंसेस हैं, सो और एज में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है, तो हम लोग उसको भी देखेंगे। लेकिन आज के टॉपिक में हम लोग बात करेंगे Preposition के बारे में कि Preposition होता क्या है, उसके, आ, उसके मतलब जो Introduction होते हैं, Preposition का यूज़ कहाँ कहाँ होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात, बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए Preposition जो है एक लैटिन शब्द है। Preposition क्या है भाई? एक लैटिन शब्द है जो बना है दो अलग अलग टर्म से मिलकर के, एक प्रे, प्री और दूसरा क्या है, पोजीशन है। आप जानते हैं किसी भी तरह का जो, जो भी शब्द होता है उस शब्द का फॉर्मेशन जानना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि सबसे बड़ी बात यानी उस शब्द के बारे में जो बात छुपी हुई है वो उसके फॉर्मेशन में छुपी रहती है। तो आपने देखा कि Preposition जो है दो शब्दों के कॉम्बिनेशन से बना होता है, प्री प्लस पोजीशन। पोजीशन का मतलब होता है स्थान और प्री का मतलब होता है पहले, है ना। तो ये पहले स्थान का क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यह हुआ, देखिए हिसाब से लिखा हुआ है, a preposition is a word placed before a noun और अ प्रोनाउन। यानी Preposition एक ऐसा शब्द है जो किसी नाउन और प्रोनाउन के पहले प्लेस किया जाता है, यानी रखा जाता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, Preposition बोलते हैं। अब इस सेंटेंस को डेफिनेशन पढ़ने के बाद आपका एक तुरंत क्वेश्चन मार्क आएगा कि सर क्या Preposition का यूज हम लोग नाउन और प्रोनाउन के पहले ही करते हैं क्या? क्या Preposition का यूज हम लोग वर्ब के साथ नहीं कर सकते या किसी अन्य जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है उसके साथ नहीं कर सकते क्या? तो इस सवाल का जवाब हम थोड़ी देर में देते हैं, लेकिन फिलहाल इतना जान लीजिए कि Preposition जो शब्द है वो प्री प्लस पोजीशन से बना है और इसका मतलब है कि नाउन या प्रोनाउन के पहले रखने की बात कर रहा है, किस लिए? उसका संबंध किसी और अन्य शब्दों के साथ बताने के लिए। मैंने आगे डेफिनेशन में वो नहीं जोड़ा है, ठीक है ना, केवल इतना मैंने लिखा है कि preposition is a word place before a noun और प्रोनाउन, किस लिए? To show the relation of another words, ठीक है। आप ऐसा भी जोड़ सकते हैं आगे। चलिए जैसे एग्जांपल देखिएगा, I am in the room, यहाँ देखिए क्या है, I am in the room, यहाँ Preposition इन है, मैं हूँ, कहाँ हूँ, इन the room, room में, रूम क्या हो गया, नाउन हो गया। तो एक प्रोनाउन के बारे में बता रहा है, किसके साथ संबंध बता रहा है, नाउन के साथ। कहा, क्या कह रहा है भाई कि मैं, मैं कोई पर्सन है, जब मैं, है ना, रूम में होने की बात कर रहा है। There is a cow in the field, देखिए यहाँ पे आ काउ ये भी नाउन है, इन द फील्ड, फील्ड भी नाउन है, इसको क्या, क्या कर रहा है, इनके साथ संबंध दिखा रहा है। यानी Preposition जो है इसके बाद ही आगे नाउन आया है, पहले भी क्या है, नाउन है, ठीक है। She is fond of tea, fond जो है यहाँ पे ये काम कर रहा है एडजेक्टिव का। फॉन्ड का मतलब होता है शौकीन, फॉन्ड का मतलब क्या होता है भाई, शौकीन होता है, ठीक है। जैसे बोलते हैं I am fond of drinking, है ना, I am fond of watching movie, कुछ भी बोल सकते हैं आप लोग। फॉन्ड ऑफ का मतलब ही होता है शौकीन होना। तो फॉन्ड के बाद यहाँ ऑफ दिया है और टी क्या है, फिर आगे नाउन है, ठीक है। तो भी आपने ये देखा कि ये जो Preposition है, इस Preposition के पहले यहाँ पे नाउन आ गया है और Preposition के बाद भी यहाँ नाउन था। इस Preposition का संबंध नाउन के साथ तो कर रहा है, लेकिन किसका संबंध है, किसी प्रोनाउन का है। इस Preposition के साथ यहाँ जो पहले आया है टर्म वो एडजेक्टिव है और आगे आने वाला टर्म क्या है, नाउन है। अगला एग्जाम्पल देखिएगा, the cat jumped off the chair, यहाँ पे ऑफ Preposition है जिसका संबंध अपने साथ क्या बताया है, वर्ब के साथ लिया है और आगे चेयर जो है वो नाउन के साथ है। मतलब ऑफ Preposition है, उस Preposition का जो संबंध है जम्प्ड वर्ब है और आगे जो चेयर है वो क्या है, नाउन है। तो आपने इन सारे एग्जाम्पल्स के माध्यम से ये देखा कि Preposition जो होता है वो क्या होता है, इस एग्जाम्पल के हिसाब से पूरा फिट बैठ रहा है, है ना, प्लेस बिफोर अ नाउन और प्रोनाउन, ठीक है। अब सुनिए, ये नाउन की बात तो हमने कह दिया, तो आप जानते हैं कि नाउन को, नाउन का जो यूज़ की अगर बात किया जाए तो नाउन का जो पोजीशन होता है वो हो सकता है as a subject, as an object, कुछ भी हो सकता है। तो जब एज एन ऑब्जेक्ट होगा तो वो ऑब्जेक्टिव केस में भी नाउन का जो है, नाउन का जो स्ट्रक्चर है वो चेंज नहीं करता है, वो एज यूजुअल सेम रहता है। जैसे राम अगर हम सब्जेक्ट के रूप में यूज़ करते हैं तो राम का ऑब्जेक्ट भी राम ही होता है। लेकिन अगर हम प्रोनाउन की बात करें तो सी अगर सब्जेक्ट है तो सी का ऑब्जेक्ट हर होगा, आई अगर सब्जेक्ट है तो आई का ऑब्जेक्ट मी होगा, वी अगर सब्जेक्ट है तो वी का ऑब्जेक्ट अस होगा, यू अगर सब्जेक्ट है तो यू का ऑब्जेक्ट you होता है। ये केवल इसमें अलग बात है, ठीक है, लेकिन हर जगह चेंज कर जाता है। तो ये बात मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अभी आपने जब ये बोला कि नाउन या प्रोनाउन की बात, तो जैसे ही आप प्रोनाउन की बात करेंगे तो प्रोनाउन के संबंध में थोड़ा सा अर्थ चेंज हो जाता है। वो क्या होता है, जैसे हम यहाँ लिख रखा है की पॉइंट, की पॉइंट है ना, कुछ महत्वपूर्ण बातें। देखिए अभी आपने पढ़ा Preposition के बारे में कि Preposition पहले आता है, तो अभी हमने लिखा यहाँ पे Preposition जो है वो पहले आया है, लेकिन क्या लिख दिया आगे, ऑब्जेक्टिव केस। तो प्रोनाउन नाउन का ऑब्जेक्टिव केस तो एज यूजुअल सेम रहेगा। अगर राम नाउन है तो राम का ऑब्जेक्ट भी क्या होगा, राम ही होगा, ठीक है।
लेकिन अगर हम प्रोनाउन के बारे में बात करेंगे तो प्रोनाउन का ऑब्जेक्टिव फॉर्म जो होता है या ऑब्जेक्टिव केस जो होता है वो चेंज कर जाता है। इसीलिए ये, ये बात बिल्कुल याद रखना है आपको कि Preposition के बाद जो आएगा टर्म वो अगर प्रोनाउन है तो वो ऑब्जेक्टिव फॉर्म में रहेगा, ठीक है, ना कि एक्यूजेटिव, सॉरी एक्यूजेटिव, ना कि सब्जेक्टिव फॉर्म में, नॉमिनेटिव फॉर्म में। ऑब्जेक्टिव फॉर्म को ही हम लोग एक्यूजेटिव फॉर्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? एक्यूजेटिव फॉर्म बोलते हैं, एक्यूजेटिव फॉर्म, ठीक है। चलिए तो ध्यान सुनिए यहाँ पे, जैसे हम बोलते हैं आ, उसके द्वारा एक पत्र लिखा गया या लिखा जा रहा है, a letter is being written by, he होगा या हिम होगा, तो आप तुरंत बोलेंगे सर हिम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बाय वहां पे Preposition था, उसके बाद आप हिम का यूज करेंगे। A mango is eaten by Ram, ठीक है, एक आम जो है राम द्वारा खाया जाता है, यहाँ पे राम सही है क्योंकि नाउन है तो नाउन का ऑब्जेक्टिव केस भी राम ही होगा। लेकिन फिर दूसरा बोलते हैं कि उसके द्वारा एक आम खाया जाता है, तो क्या बोलेंगे इसको इंग्लिश में? A mango is eaten by he बोलेंगे, या बोलिए यस हिम बोलेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बाय Preposition था तो उसके बाद आप ही का यूज नहीं कर सकते, क्योंकि ही यहाँ पे सब्जेक्टिव या नॉमिनेटिव केस होता है, जबकि ही का हिम जो होता है ऑब्जेक्टिव केस होता है। तो एक पॉइंट यहाँ से क्लियर ये हो गया कि Preposition के बाद हमेशा हम लोग एक्यूजेटिव फॉर्म यानी ऑब्जेक्टिव केस का यूज करेंगे, ना कि नॉमिनेटिव या सब्जेक्टिव केस का। नाउन के अर्थ में नाउन का सब्जेक्टिव या एक्यूजेटिव यानी कि objective both are in equal form, यानी बोथ आर सेम, दोनों एक ही फॉर्म में होता है, कोई उसमें चेंज नहीं करना है, लेकिन प्रोनाउन के रेस्पेक्ट में चेंज हो जाता है। I hope कि यहाँ तक की बात आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। फिर अगला की पॉइंट पे हम लोग आते हैं। जितने भी Preposition होते हैं उन सारे Preposition के बाद अगर वर्ब आता है तो वर्ब वो हमेशा जीरंड फॉर्म में होगा, ठीक है। हमने क्या बोला कि जितने भी Preposition हैं उन सारे Preposition के बाद अगर कोई वर्ब आएगा तो वर्ब हमेशा we four यानी जीरंड फॉर्म में होगा, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट का मतलब समझते हैं आप लोग ना, को छोड़कर, के सिवाय। किसको छोड़कर भाई? तो टू को छोड़कर। क्यों ऐसा? अगर नहीं दिख रहा होगा तो केवल बात सुन लीजिए आप लोग, ठीक है। टू को छोड़कर, टू को छोड़कर हमने क्यों लिखा है? क्योंकि टू का जो है ये ड्यूअल काम है, दो काम होता है। एक काम तो होता है कि टू काम करता है एज अ Preposition, और दूसरा काम होता है कि टू काम करता है एज एन इन्फिनिटिव मेकर, ठीक है। तो जब ये Preposition काम करेगा तो फिर वही बात है कि जब Preposition काम करेगा तो अपने बाद we four यानी जीरंड लेगा ही। लेकिन जब ये काम करता है इन्फिनिटिव मेकर का, यानी टू काम करता है इन्फिनिटिव मेकर यानी इन्फिनिटिव के रूप में काम करता है, तो उसके बाद हमेशा वर्ब का ओरिजिनल फॉर्म यानी we one आएगा, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा। जैसे एग्जाम्पल सुनिए, अगर हम बोलते हैं एडिक्टेड टू, एकस्टम टू, है ना, यूज टू, तो ऐसा कुछ टर्म अगर हम बोल रहे हैं लुकिंग फॉरवर्ड टू, तो इन सारे जगहों पे जो टू है वो काम कर रहा है Preposition का। तो जब ये Preposition का काम कर रहा है तो इसका मतलब है उसके बाद क्या आएगा, जीरंड आएगा। और आप पढ़े भी हैं, जीरंड आता भी है। जैसे बोलते हैं he is use to drinking, उसे पीने की आदत है। I am use to reading newspaper, daily, है ना, मुझे पेपर पढ़ने की आदत है। तो आपने अभी यहाँ देखा कि जब ये काम करेगा Preposition का तो उसके बाद क्या आएगा, we four यानी जिरंड आएगा, ठीक है। लेकिन दूसरा हमने क्या लिखा है कि ये काम करता है इन्फिनिटिव मेकर का, तो उसके बाद we one आता है केवल टू के साथ ही, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं he wants to become, he wants to become, वह बनना चाहता है क्या, एन ऑफिसर, कुछ भी लिख दीजिए आगे, यानी वांट्स टू बिकम, तो वहाँ पे वांट्स के बाद जो टू आपने यूज़ किया ये क्या है, इन्फिनिटिव मेकर, ठीक है। तो आपने अभी देखा कि जब टू जो है वो काम करेगा Preposition का तो उसके साथ जिरंड आएगा, जबकि जो टू काम करेगा अगर इन्फिनिटिव मेकर का तो उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी ओरिजिनल फॉर्म आएगा, राइट, ठीक है। तो ये दोनों बात है इसका की पॉइंट्स, ठीक है। तीसरी जो इसकी की पॉइंट्स है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, it's very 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 important, ठीक है। इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि हमने कई बार वेरी वेरी बोल दिया, ठीक है। अब ये महत्वपूर्ण क्यों है भाई, क्योंकि डेफिनेशन के जो यहाँ पे जो डेफिनेशन है Preposition का उससे थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट है। ये कॉन्ट्रास्ट का मतलब उससे थोड़ा अलग है। Preposition में कह रहा था डेफिनेशन में कि नाउन प्रोनाउन के पहले, है ना। यहाँ क्या लिखा है कि प्रायः Preposition अपने ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का मतलब नाउन या प्रोनाउन ही, के पहले आता है, परंतु, परंतु मतलब बट, लेकिन इन सारे के सारे एग्जाम्पल्स में आप देख रहे होंगे कि Preposition या तो बाद में आया है या लास्ट में आया है, है ना, यानी सेंटेंस के एंड में ही आया है। जबकि रूल्स में क्या है, रूल्स का मतलब उसके डेफिनेशन में क्या है कि Preposition का जो यूज़ है उसके पहले होना चाहिए, अपने ऑब्जेक्ट के पहले होना चाहिए, यानी नाउन या प्रोनाउन के पहले होना चाहिए। लेकिन इन सारे सेंटेंसेस में, इन सारे एग्जाम्पल्स में इसका यूज़ लास्ट में किया गया है। वो कैसे, आइए देखते हैं। कंडीशन क्या उसका होगा मैं बताता हूं। पहले एग्जाम्पल देखिए, what do you go to school for, है ना। अब इसी सेंटेंस को अगर यहाँ फॉर हटा करके यहाँ कर देता, for what do you go to school, या फिर what do you for go to school, तो कुछ भी करता तो सेंटेंस गलत हो जाता। और आजकल काफ़ी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछता है, यही क्वेश्चन पूछता है जहाँ पे फॉर का पोजीशन या तो पहले कर देगा, लेकिन आपको सुनने में बड़ा अच्छा लगेगा, बड़ा मजा आएगा कि फॉर what, for what का मतलब किस लिए, तुम स्कूल किस लिए जाते हो। और आप जब सुनने में अच्छा लगता है तो आप कह देते हैं कि सर सेंटेंस तो सही है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, लेकिन दिक्कत है। वो दिक्कत क्या है, तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट इसका हो गया, रूल हो गया इसका कि जब आप किसी से क्वेश्चन अराइज करते हैं, यानी कोई भी डब्ल्यू एच का वर्ड आता है क्वेश्चन अराइज करने के अर्थ में, तो वैसे कंडीशन में Preposition जो होता है उस सेंटेंस के एंड में यूज करते हैं, वो ध्यान रखिएगा। पहले यूज कर सकते हैं, जैसे हुम के पहले बाय, हुम के पहले टू, ऐसा हम यूज करते हैं, बट वो स्पोकन इंग्लिश में चलेगा, यानी स्लैंग हो जाता है, जबकि ग्रामेटिकली तौर पे वो गलत है, सही नहीं है, ठीक है। तो what do you go to school for हमेशा फॉर लास्ट में आएगा। अगर कभी भी आपको ये पहले दिख जाए या बीच में दिख जाए तो सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा, उसको करेक्शन करना होगा और करेक्शन ऐसा ही होगा, राइट।
What are you thinking of, think के साथ ऑफ आता है, है ना, लास्ट में आया गया है। तो एक कॉन्सेप्ट तो ये हो गया कि जब आप किसी से क्वेश्चन अराइज करते हैं, ठीक है, तो आप ऐसा कुछ होता है, ठीक है। फिर देखिए दूसरा जो कॉन्सेप्ट यहाँ पे है वो क्या है, दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है भाई, कि जब यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन रहेगा, क्या रहेगा, रिलेटिव प्रोनाउन रहेगा, जैसे यहाँ पे ये है और यहाँ पे ये है। आप रिलेटिव प्रोनाउन समझते होंगे, दो चार नाम मेनली याद रखिएगा, वही चार मेनली होता ही है, हु, हुम, दैट, विच, ठीक है। तो जब ये रिलेटिव प्रोनाउन यहाँ पे रहेगा, जैसे दैट है, यहाँ हुम है, तो वैसे कंडीशन में भी हमारा जो PrepoSITION है वो सेंटेंस के एंड में ही आएगा। फॉर एग्जाम्पल समझिए, हेयर इज द वॉच, घड़ी यहाँ है, दैट यू आस्क्ड फॉर, और आस्क्ड फॉर का मतलब ही होता है डिमांड करना, मांगना। मतलब जिस घड़ी को आपने डिमांड किया, मांगा, वो घड़ी क्या है, यहाँ है। हमने आस्क के बाद फॉर, ये फ्रेजल वर्ब एक तरह से हो गया, लेकिन PrepoSITION का ये जो प्लेस है वो कहाँ है, सेंटेंस के एंड में है, ठीक है। दूसरा example, this is the boy whom I was speaking of, ये वही लड़का है जिसके बारे में बात कर रहा था, जिसके बारे में मैं कह रहा था। तो हुम यहाँ पे आ गया, किसके लिए, बॉय के लिए आ गया, लेकिन PrepoSITION जो है जिसके बारे में कह रहा था, स्पीकिंग ऑफ, सेंटेंस के एंड में आया है, ठीक है। तो अभी तक मैंने केवल आपको तीन चार बातें ही बताया है और ये चारों बातों को मैं फिर से रिमाइंड करता हूँ, आप एक बार ध्यान से सुन लीजिए इसको। हमने क्या बताया कि PrepoSITION जो है ये एक नाउन और प्रोनाउन के पहले आने वाला शब्द होता है, ठीक है, जैसा एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है। लेकिन कुछ केस में PrepoSITION जब, अ, और PrepoSITION के बाद जब अगर फॉर्म आना होता है तो ऑब्जेक्टिव केस में होता है, विशेषकर यहाँ पे प्रोनाउन के अर्थ में ध्यान देना है। PrepoSITION के बाद कोई वर्ब आता है तो वो जेरंड फॉर्म में होता है, ठीक है, केवल टू को छोड़ करके। और प्रायः PrepoSITION ऑब्जेक्ट के पहले आता है, लेकिन दो कंडीशन में बाद में भी आ रहा है, जो लास्ट में आ रहा है, वो दोनों कंडीशन क्लियर हो गया होगा। एक तो क्वेश्चन अराइज करने के अर्थ में, यानी डब्ल्यू एच के अर्थ में, और दूसरा जब रिलेटिव प्रोनाउन रहेगा वहां पे तो वैसे कंडीशन में PrepoSITION कहाँ आएगा, लास्ट में आएगा। I hope कि आपको इतनी सारी बातें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब एक बात यहाँ पे मैं और ऐड कर दूं, ध्यान सुनिएगा। जैसे अगर हम थोड़ा सा यहाँ पे इसको इरेज करें, है ना, तो आपको जैसे देखिए, अ, इसी, इसी एग्जाम्पल को हम थोड़ा सा इरेज करके यहाँ पे कुछ और बताने की कोशिश करते हैं आपको, थोड़ा सा और ध्यान दीजिएगा। जैसे कि आपने अभी देखा PrepoSITION का, है ना, कहाँ कहाँ उसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर आप अब फ्रेजल वर्ब के बारे में बात करें, फ्रेजल वर्ब्स, ठीक है, तो फ्रेजल वर्ब्स जो होता है इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, तो फ्रेजल वर्ब का फॉर्मेशन कुछ इस प्रकार होता है। वो कैसे होता है, देखिए, वर्ब प्लस PrepoSITION, एक तो ये फॉर्म हो गया। अभी आप यहाँ कहेंगे कि सर आपने तो कहा था कि PrepoSITION जो होता है वो नाउन या प्रोनाउन के साथ संबंध दिखाने के लिए आता है, लेकिन यहाँ तो क्या आ गया, यहाँ तो वर्ब भी आ गया। हालाँकि अगर फ्रेजल वर्ब के बारे में अगर और बात किया जाए या फिक्स PrepoSITION के बारे में भी आप लोग, तो आप लोग खूब याद करते होंगे फिक्स्ड PrepoSITION के अंतर्गत जहाँ पे फिक्स फिक्स जो है किसके किसके साथ फिक्स रहता है भाई, तो तीन तरह का Preposition, एक होता है वर्ब के साथ ही फिक्स रहता है, दूसरा एडजेक्टिव के साथ ही फिक्स रहता है, और तीसरा नाउन के साथ ही फिक्स रहता है, ठीक है। यानी इन सब के बाद आने वाला जो Preposition होता है वो क्या होता है, फिक्स होता है। तो अभी आपने जो देखा एग्जाम्पल में कि वो नाउन या प्रोनाउन के साथ कह रहा है कि उसके साथ उसके संबंध दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे एडजेक्टिव भी आ गया, वर्ब भी आ गया। फ्रेजल वर्ब में भी क्या होता है, मेनली वर्ब और Preposition का ही कॉम्बिनेशन होता है, और फिक्स Preposition के अंतर्गत भी वर्ब, एडजेक्टिव और नाउन का ही होता है। जैसे एक एग्जाम्पल अगर हम लें तो मान के चलिए, अगर जैसे हम शब्द बोलते हैं, कोई शब्द कन्फाइड बोलते हैं, कन्फाइड एक वर्ब हो गया, तो इस कन्फाइड के साथ Preposition टू आता है। इसी कन्फाइड का अगर हम ध्यान दीजिएगा, अगर इसी कन्फाइड का हम इसका नाउन बना दे तो क्या हो जाएगा, इसका नाउन बताइए, यस कॉन्फिडेंस हो जाएगा। तो इस, अच्छा एडजेक्टिव है यहाँ पे, कॉन्फिडेंट हो जाएगा, तो इसके साथ क्या आएगा, ऑफ आएगा। अब इसी कन्फाइड का हम नाउन बनाए यहाँ पे तो कॉन्फिडेंस हो जाएगा, और इस कॉन्फिडेंस के साथ क्या आएगा, इन आएगा, ठीक है। जैसे इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट है ना, इंटरेस्टेड बनता है, इंटरेस्टेड, अमेज्ड, सरप्राइज्ड, तो ये सब पास्ट पार्टिसिपल है जिसको हम एडजेक्टिव तौर पे यूज करते हैं, तो उन सब के बाद भी कुछ स्पेशल Preposition फिक्स होता है, ठीक है। तो फिक्स Preposition के अंतर्गत वर्ब के साथ भी, अब वर्ब के लिस्ट पूरा याद करना पड़ेगा कि किस किस वर्ब के साथ क्या क्या फिक्स रहता है, ये आपको लर्न करना होगा, राइट। एडजेक्टिव के साथ भी कुछ कुछ Preposition फिक्स होता है, नाउन के साथ भी फिक्स होता है, लेकिन फ्रेजल वर्ब्स के अंतर्गत मेनली जो होता है वो वर्ब प्लस Preposition के कॉम्बिनेशन से बनता है। जैसे मान के चलिए वर्ब प्लस Preposition के कॉम्बिनेशन में हम कुछ एग्जांपल लेते हैं, डिपेंड ऑन, डिपेंड वर्ब है और ऑन यहाँ Preposition हो गया, जिसका मतलब क्या होता है, निर्भर करना, जिसको और भी बोलते हैं रिलाई ऑन, जिसको और भी बोलते हैं काउंट ऑन, हाइंज ऑन, ऐसा कुछ भी बोलते हैं, सबका मतलब क्या होता है, निर्भर करना होता है, ठीक है। और भी एग्जाम्पल ले लीजिए ना, पुट ऑन, पुट ऑफ, कुछ भी ले लीजिए। पुट ऑन का मतलब पहनना होता है, ठीक है, पुट ऑफ का मतलब पोस्टपोन करना होता है। तो इन सारे जगहों पे जो आप देख रहे हैं Preposition क्या है, वर्ब के बाद है, यानी ये सब फ्रेजल वर्ब्स है जो आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। और फिक्स Preposition को भी आपको लर्न करना पड़ेगा। तो ये सब था Preposition के बारे में थोड़ा बेसिक इंट्रोडक्शन। इसके बारे में भी डिटेल से और बात करेंगे हम लोग जब फ्रेजल वर्ब आपको याद करवाएँगे तो, और इसके बारे में भी हम डिटेल में बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे कुछ हिस्से हम कॉलोकेटेड भी वर्ड बोलते हैं तो हम लोग बाद में देखेंगे। तो ये था Preposition का इंट्रोडक्शन। कैसा लगा ये वीडियो आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। फिर हम लोग इसके तुरंत बाद अगले सेशन में मिलेंगे, इस Preposition के सेकंड सेशन में मिलेंगे, क्योंकि एक लंबा टॉपिक ये है और आगे काफ़ी चलेगा, ठीक है। तो इसके सेकंड सेशन में हम लोग फिर बात करेंगे कि कुछ महत्वपूर्ण प्रीपोजिशंस कैसे कैसे फॉर्म हुआ है, जैसे कंपाउंड Preposition है ना, प्रीपोजिशनल फ्रेज हम बोल सकते हैं उसको, तो ये इसको इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ फिर हम उसके यूज के बारे में पढ़ेंगे कि कहाँ Preposition का यूज़ होता है मेनली। जैसे Preposition का तीन यूज होता है, टाइम के साथ, डायरेक्शन कंडीशन में और प्लेस कॉन्टेक्स्ट में या कंडीशन में, ठीक है। तो इन तीनों में जो अलग अलग Preposition का यूज होता है वहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसको हम लोग देखेंगे नेक्स्ट पार्ट या नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much.